Hey friends, welcome once again. हमारे पिछले वीडियो में जो यहाँ पे है, हमने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के बारे में हाई लेवल पे बात किया, उनकी खासियत क्या है, किस टाइप से अलग टाइप के business और अलग टाइप के ऑडियंस अलग अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स प्रेफर करते हैं। आज हम लोग SocialMediaManagement के बारे में ही बात करेंगे। अराउंड दस पॉइंट्स आपको याद रखना है। If you want to earn as social media manager, हो सकता है कि you are a part of agency, या हो सकता है कि आप फ्रीलांसर बन के दूसरे बिजनेसेस का SocialMediaManagement आपको करना है, या फिर ये भी हो सकता है कि आप ही का कोई business है और उसमें आप खुद अपना सोशल मीडिया मैनेज करना चाहते हो। इन सभी केसेस में ये जो टेन पॉइंट्स है ये आपको हेल्प करेगा। जब हम लोग सोशल मीडिया रिलेटेड काम के बारे में बात करते हैं हाई लेवल पे, let's divide into three categories. एक होता है content creation, पोस्ट क्रिएट करना, वीडियो क्रिएट करना, रील क्रिएट करना, या फिर कोई भी एक इन्फोग्राफिक क्रिएट करना। इसके बारे में इस वीडियो में या फिर जनरली इस चैनल में मैं ज़्यादा डिटेल में बात नहीं करूंगा क्योंकि content creation हमारा सब्जेक्ट नहीं है। लेकिन इसको छोड़ के एक होता है कंटेंट scheduling एंड एंगेजिंग। आप अगर कंटेंट शेड्यूलर हो तो आपको उस पर्टिकुलर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के बारे में या प्लेटफॉर्म्स के बारे में, वो कैसे वर्क करता है, क्या रिसेंट चेंजेस है, किस तरीके से एक साथ मल्टीपल सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स में एक हफ्ते तक, एक महीने तक प्लान करना है, शेड्यूल करके रख देना है। हमें एक पोस्ट क्रिएट करके मल्टीपल सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे उसको पोस्ट करना पड़ेगा यूजिंग scheduling tools. कौन कौन सा scheduling tools है, कौन सा फ्री है, कौन सा पेड है, कौन सा अच्छा है, ये सब कुछ हम कोई दूसरे एपिसोड में बात करेंगे। लेकिन जो प्राइमरीली इसके ऊपर काम करेंगे, they should know in and out of social media. At least Jin platforms पे वो काम कर रहे हैं उनके बारे में तो पता होना चाहिए। जहां तक मुझे पता है, जो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म मैनेज करते हैं, हर कोई प्लेटफॉर्म के बारे में हर कोई चीज़ सबको पता नहीं रहता है। मोस्टली लोग Instagram में रहते हैं, YouTube में रहते हैं, वेस्ट में TikTok में भी रहते हैं, इंडिया में हो सकता है कि Facebook हो। तो ऐसे तीन चार सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स है जिस पर कोई अच्छा से मैनेज कर सकता है। उसके बाद आता है स्ट्रेटजी एंड कैंपेन मैनेजमेंट। मतलब आपको क्लाइंट की रिक्वायरमेंट को समझना है, business गोल्स के हिसाब से आपको मार्केटिंग कैंपेन क्रिएट करना है। हफ्ते में एक बार या महीने में एक बार आप रिपोर्ट्स निकालेंगे, आप स्टेक होल्डर्स के साथ डिस्कस करेंगे, प्रोग्रेस एंड अपडेट्स आप शेयर करेंगे। तो ये उस लेवल का काम होता है। इसमें आपको नेटिव एप्लीकेशन में हो सकता है या फिर कोई scheduling टूल में हो सकता है। रिपोर्ट पढ़ना, उसको एनालाइज करना, उसके हिसाब से चेंजेस प्रपोज करना, ये सब होता है इसमें। तो आपको डिसाइड करना है कि आपके नॉलेज के हिसाब से आप जो चीज़ जानते हो, आप जो चीज़ करना चाहते हो, इनमें से वो कौन सा है। ये तीन तो कैटेगरी था, लेकिन जनरली हम लोग जो SocialMediaManagement के बारे में बात करते हैं, इन सब को कंसिडर करके कुछ चीज़ें हमें ध्यान रखना पड़ेगा, उसी के बारे में डिस्कस करेंगे। स्टार्ट। सबसे पहले अंडरस्टैंडिंग the requirements. जब रिक्वायरमेंट्स ठीक से पता नहीं रहता है, जब आपको पता नहीं चलता कि क्लाइंट क्यों आए हैं, क्लाइंट आखिर चाहता क्या है, या फिर हो सकता है कि आप ही के business का हो लेकिन आपका जो business गोल्स है उसके हिसाब से सोशल मीडिया रिक्वायरमेंट क्रिएट करना ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो मैं एज्यूम करता हूं आप कोई दूसरे क्लाइंट के लिए काम कर रहे हो, उसके लिए आपको क्लाइंट के साथ बात करना पड़ेगा। काफ़ी बार ऐसे होता है कि क्लाइंट को खुद को उनका रिक्वायरमेंट वेग रहता है, आपको क्लियर करना पड़ेगा। आपको business लीड से मतलब है, फॉलोअर से मतलब है, एंगेजमेंट से मतलब है, क्यों कर रहे हो, एंड गोल क्या है, उनका एक सोच होगा, एक business गोल होगा, आपको उसको अपना मार्केटिंग गोल बनाना पड़ेगा। ये सब हम बात करेंगे, केस स्टडीज में बात करेंगे। उनका बजट क्या है ये जानना पड़ेगा, उनके रिक्वायरमेंट्स के साथ उनका बजट फिट बैठता है कि नहीं, आपके हिसाब से क्या बजट होना चाहिए, उनका किस टाइप का ऑडियंस है, उनका जिस टाइप का ऑडियंस है, जिस टाइप का प्रोडक्ट है या सर्विस है, उसके हिसाब से वो रिक्वायरमेंट ठीक से बैठता है कि नहीं, ये सब कुछ आपको देखना पड़ेगा। उसके बाद आता है मार्केट रिसर्च। सोचो एक स्पेसिफिक इंडस्ट्री का एक क्लाइंट है आपका, तो आपके पास आए एक रिक्वायरमेंट को लेके, उनको सोशल मीडिया यूज करके कुछ business जनरेट करना है, या फिर हो सकता है कि कुछ एंगेजमेंट चाहिए, business कन्वर्जन वो लोग कर लेंगे, फिलहाल उनको एक अच्छा एंगेजमेंट चाहिए। रिक्वायरमेंट कुछ भी हो सकता है। आपको देखना होगा कि जिस तरीके का business है उसी तरीके का मार्केट में कौन कौन सा अलग अलग बिजनेसेस है, वो लोग क्या कर रहे हैं, उनका क्या best practices है, उनके लिए क्या चीज वर्क हो रहा है, ये जो आपके पास क्लाइंट आए हैं ये लोग क्या सही कर रहे हैं, ये लोग क्या गलत कर रहे हैं, कंपेयर करके देखना है। काफी सारे tools है, फ्री tools है, पेड tools है, जो कॉम्पिटिटर का एक हाई लेवल का इन्फॉर्मेशन आपको दे देगा। आपको अंदाजा नहीं लगाना है कि ये शायद जो business है वो इसकी वजह से सक्सेसफुल है, वो आपके पास नंबर्स होना चाहिए, analytics रिपोर्ट का प्रूफ होना चाहिए। अगर आप क्लाइंट को बोलोगे कि हम इसकी वजह से इंप्लीमेंट कर रहे हैं तो आपको प्रूफ भी तो दिखाना है, देखो ये प्रूफ है, इसके वजह से ये business अच्छा एंगेज कर रहा है अपने कस्टमर्स के साथ सोशल मीडिया के थ्रू। जब आप मार्केट रिसर्च करोगे, ऑडियंस के बारे में आपको एक अच्छा इंसाइट आएगा, क्या सही हो रहा है क्या गलत हो रहा है, इसके हिसाब से भी आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। किस टाइप का कंटेंट कंज्यूम करते हैं, किस टाइम पे अवेलेबल होते हैं, इस business के लिए कौन कौन सा दिन अच्छा है, कैसे कैसे trends को हम लोग एक्सप्लॉइट कर सकते हैं। मार्केट रिसर्च जब आप करोगे ये सब चीज़ आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। उसके बाद आपको गोल सेट करना पड़ेगा, स्मार्ट गोल्स बोलते हैं। Stands for specific. Client के साथ डिस्कस करके जब आप गोल बताओगे क्लाइंट को, हम ऐसे नहीं बोल सकते कि कुछ दिन में हम लोग कुछ फॉलोअर्स इंक्रीज करा के देंगे, ये स्पेसिफिक नहीं है, ये business को अच्छा नहीं लगेगा। जब हम स्पेसिफिक बोलते हैं, इस केस में एक नंबर होना चाहिए, हम लोग पाँच सौ फॉलोअर्स इंक्रीज करके देंगे, मेजरेबल। जब हम लोग वहां तक पहुंचेंगे, we should be able to prove कि हमने जो बोला था वो हमने किया है, वो टास्क अकॉम्प्लिश हो चुका है, ये हमें प्रूव करना पड़ेगा। It should be measurable, it should be achievable. Say for example, एक बीस हजार सब्सक्राइबर का कोई एक क्लाइंट है आपका, और वो क्लाइंट इसलिए आपके पास आए हैं क्योंकि काफ़ी दिन से उनका फॉलोअर्स बढ़ ही नहीं रहा है, एंगेजमेंट भी ठीक से हो नहीं रहा है, उनको पता नहीं चल रहा है कि trends एक्सप्लॉइट नहीं कर पा रहे हैं, क्या सही चीज़ हम लोग कंटेंट नहीं बना रहे हैं, उनको पता नहीं चल रहा है। आपने मार्केट रिसर्च किया, आपने उनके ऑडियंस को के बारे में देखा, आपने analytics पढ़ा है, सब कुछ करने के बाद आपको पता चल गया कि आप कुछ कुछ ऐसे स्ट्रेटजी लगाएंगे कि एक महीने में पाँच सौ सब्सक्राइबर्स इंक्रीज हो जाएगा। ऑलरेडी जिनका बीस हज़ार फॉलोअर्स है, हो सकता है कि Instagram या YouTube, आपको पता है कि इतना बड़ा फॉलोअर्स है, कुछ कुछ चीज़ें करके आप एक महीने में पाँच सौ सब्सक्राइबर्स या पाँच सौ फॉलोअर्स इंक्रीज करोगे एक पर्टिकुलर स्ट्रेटेजी के साथ। लेकिन अगर किसी का पचास सब्सक्राइबर्स है या पचास फॉलोअर्स है, आप अगर उनको बोलोगे कि पंद्रह दिन में पाँच सौ सब्सक्राइबर्स लेके दे दूंगा, that is a problem, क्योंकि जेन्युइन तरीके से कम से कम ये अचीव करना बहुत मुश्किल है। तो स्पेसिफिक होना चाहिए, उसको मेजर करने आना चाहिए और अचीवेबल होना चाहिए। उसके बाद आता है रेलेवेंट, मतलब अगर आप फॉलोअर्स बढ़ा रहे हो, या हो सकता है कि आप एंगेजमेंट बढ़ा रहे हो, या फिर हो सकता है कि आप उनके लिए लीड्स लेके आ रहे हो, क्या आप वही कर रहे हो जो उनके business गोल्स के साथ मैच करता है? वो लोग जो अपने business में अकॉम्प्लिश करना चाहते हैं, अपने business को एक जगह लेके जाना चाहते हैं, क्या फॉलोअर्स इंक्रीज करने से वो काम हो जाएगा? या एंगेजमेंट बढ़ाने से वो काम हो जाएगा? तो सोशल मीडिया में जो आप कर रहे हो वो उनकी business गोल्स के लिए रेलेवेंट है या नहीं, वो भी आपको देखना पड़ेगा। फाइनली टाइम बाउंड होना चाहिए। पाँच सौ फॉलोअर्स ठीक है, लेकिन कब तक? एक महीने तक, दो महीने तक, एक स्पेसिफिक टाइम होना चाहिए जब तक आप इस गोल को अकॉम्प्लिश कर दोगे, नहीं तो सक्सेस का पता नहीं चलेगा ना। तो स्पेसिफिक, मेजरेबल, अचीवेबल, रेलेवेंट और टाइम बाउंड, इन सब का कॉम्बिनेशन होना चाहिए आपका गोल। उसके बाद आता है ब्रांड वॉइस। सोचो आप जोमेटो जैसे एक कंपनी हो, या फिर टाटा जैसे कंपनी हो, या फिर आपका क्लाइंट एन जी ओ हो सकता है। इन सब का जो टोन है वो एक जैसे नहीं हो सकता है। कोई कंपनी हो सकता है अपना जो ब्रांड वॉइस थोड़ा सा प्लेफुल रखे, थोड़ा कस्टमर्स के साथ फन तरीके से एंगेज करे। नेटफ्लिक्स को देखो, वो अलग तरीके से एंगेज करता है अपना यूजर्स को। उसी तरीके से एक एन जी ओ एंगेज नहीं कर सकता है, उनका टोन अलग होना चाहिए। और वो टोन कैसे होगा, कुछ हद तक आप उसमें इंटरफेयर कर सकते हो, लेकिन मेनली वो ब्रांड डिसाइड करेगा। हो सकता है कि ब्रांड ये डिसाइड करे कि हम लोग अब तक इस टोन में बातें कर रहे थे, लेकिन हमें थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा क्योंकि कुछ पोस्ट्स हमने डाला है और यूजर्स को वो अच्छा लग रहा है, यूजर्स अच्छे से एंगेज कर रहे हैं। वो कंपनी क्या करता है, उसका प्रोडक्ट क्या है, सर्विस क्या है, और उसका जो ब्रांड वॉइस है, उनका जो टोन है वो मैच होना चाहिए। कुछ और ही कर रहा है और अजीब तरीके से बात कर रहा है, ये एक कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए यूजर के माइंड में। तो आप उस ब्रांड वॉइस को समझ के उसी ब्रांड वॉइस में आप कम्युनिकेट करोगे यूजर्स के साथ जब भी आप सोशल मीडिया में एंगेज करोगे या पोस्ट शेयर करोगे। उसके बाद आता है रेलेवेंट क्वालिटी कंटेंट। सोचो मैं अपने आप को एक व्लॉगर की तरह अगर प्रेजेंट करना चाहूँ तो मेरा जो कंटेंट है वो अलग टाइप का होगा Instagram में, और अगर मैं एक SocialMediaManager या डिजिटल मार्केटर की तरह प्रेजेंट करना चाहूँ तो मैं अपना व्लॉग शेयर नहीं करूँगा या फिर सिटी के बारे में अलग अलग चीज़ें शेयर नहीं करते बैठूंगा। मैं किस तरीके से अपने आप को प्रेजेंट करना चाहता हूँ उसके रेलेवेंट मैं अपना कंटेंट क्रिएट करूंगा। अगर रिसेंटली नेटफ्लिक्स में एक पर्टिकुलर मूवी आया है तो उस मूवी के रिलेटेड ही मैं पोस्ट बना के नेटफ्लिक्स के जो ऑडियंस है उनके साथ बातें करूंगा, क्योंकि वो रेलेवेंट है। हर कंटेंट एक business कंटेंट होना चाहिए ये ज़रूरी नहीं है। से फॉर एग्जांपल अगर आप सेलिब्रिटी हो, अगर आप एक स्पोर्ट्स पर्सन हो, क्रिकेटर हो, तो ज़रूरी नहीं है कि हर पोस्ट क्रिकेट के बारे में हो। हो सकता है कि कुछ कुछ ऑफ बीट चीज़ें, पर्सनल चीज़ें आप शेयर कर दो, लेकिन ओवरऑल आपका जो प्रोफाइल कोई देखेगा, कम से कम रिसेंटली जब आपने डिसाइड किया है कि इस तरीके से मुझे दिखाना है लेटेस्ट पोस्ट्स, वो देख के कम से कम लगना चाहिए कि इस बंदे का काम ये है। और क्वालिटी कंटेंट, जब भी आप कुछ एच डी में शेयर करते हो, जब भी आपका किसी भी चीज़ में प्रोडक्शन क्वालिटी अच्छा होता है, स्पेशली जब हम वीडियोस के बारे में बात करते हैं तो साउंड का बहुत वैल्यू रहता है। अगर कोई वीडियो बंद करके साइड में भी रख दिया तो साउंड सुन सकते हैं, तो वॉइस क्वालिटी भी कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए। तो इस तरीके से हम लोग कंटेंट का क्वालिटी जितना हो सकता है उतना मेंटेन करने की कोशिश करेंगे, depending on the company's budget. उसके बाद आता है सोशल मीडिया scheduling tools या Social MEDIA MANAGEMENT tools. देखो, आप जब प्रोफेशनली सोशल मीडिया मैनेज करोगे तो ऐसे तो नहीं हो सकता है कि आप Facebook पे लॉगिन करके आप शेड्यूल करो, उसके बाद Instagram में लॉगिन करो, उसके उसके बाद आप YouTube में लॉगिन करो। ऐसे तो बहुत सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हो सकते हैं, एक कंपनी का ऑन एन एवरेज पाँच हो सकता है। तो ऐसे काफ़ी सारे Social MEDIA MANAGEMENT tools है, scheduling tools है, जिसमें आप एक पोस्ट क्रिएट कर सकते हो और उस टूल को बता सकते हो कि कौन कौन सा प्लेटफॉर्म पे इसको शेड्यूल करना है, कल इतने बजे पोस्ट करना है या परसों इतने बजे पोस्ट करना है। आप एक हफ्ते तक, महीने तक शेड्यूल कर सकते हो। यूजुअली मैं रेकमेंड नहीं करूंगा महीनों तक शेड्यूल करवाने, एक हफ्ते तक ठीक है, क्योंकि trends वैसे नहीं रहता है, हफ्ते हफ्ते में trends चेंज हो जाता है। एक हफ्ते तक शेड्यूल करना ठीक है, एक महीने तक प्लान करना ठीक है, लेकिन अगर बीच में कुछ इंपॉर्टेंट ट्रेंड आ गया, आपको उस ट्रेंड को एक्सप्लॉइट करके उसमें फिर आपको एक नया पोस्ट क्रिएट करके अपडेट करना पड़ेगा। तो सिर्फ एक साथ शेड्यूल करना ही नहीं, पोस्ट क्रिएट करने में भी हम लोगों को हेल्प हो जाता है। अब Facebook पे जो अपलोड होगा पोस्ट, उसका डायमेंशन कुछ और है, Twitter का डायमेंशन कुछ और है, Instagram का डायमेंशन कुछ और है, LinkedIn का डायमेंशन कुछ और है। लेकिन scheduling tools में अलग अलग प्लेटफॉर्म्स के हिसाब से वो खुद ब खुद वो कस्टमाइज कर लेता है, साइज एडजस्ट कर लेता है, या हम लोगों को एक ऑप्शन देता है साइज को एडजस्ट करने का। आप सबको पता है कि कैनवा कितना फेमस है, एक तरीके से एडिटिंग करने के लिए वो एक इंडस्ट्री लीडर बन चुका है अभी। मुझे पर्सनली नहीं लगता कैनवा के आसपास भी कोई है। अगर आपको रजिस्टर करना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, रेफरल लिंक है, वो आप यूज़ कर सकते हो। लेकिन काफ़ी अच्छे अच्छे जो प्लेटफॉर्म्स है उनके साथ उन्होंने कैनवा को लिंक कर दिया है, वो इंटरनली लिंक हो गया है। मतलब आप पोस्ट क्रिएट करो और जो रॉयल्टी फ्री फोटोज और वीडियो सब होते हैं वो भी इंटीग्रेटेड रहता है। मतलब आप जब पोस्ट लिखते हो उसके बाद जब आपको एक फोटो क्रिएट करना होता है या फिर वीडियो बनाना होता है, आप वहीं पे रॉयल्टी फ्री वीडियो यूज कर सकते हो, वहीं पे कैनवा इंटीग्रेटेड होता है, कैनवा में एडिट करके वहीं पे अपलोड हो जाएगा। इतना सब कुछ आप Social MEDIA MANAGEMENT tool में कर सकते हो। उतना ही नहीं, एक जगह पे सारा सब कुछ आप एंगेज भी कर सकते हो।
मतलब यूजर्स के साथ बात करना, मैसेज करना, उनका रीशेयर करना, ये सब कुछ एक साथ एक ही जगह पे मल्टीपल सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर आप एंगेज कर सकते हो। मल्टीपल क्लाइंट्स को आप एक ही जगह पे रख सकते हो। तो इसी की वजह से कोई भी एक सोशल मीडिया scheduling प्लेटफॉर्म जो है उसके ऊपर एक्सपर्टीज आपको रहना ज़रूरी है, क्योंकि एक एक पे लॉगिन करके आप अपलोड करते जाओगे तो वो एफिशिएंट काम नहीं है। उसके बाद be on top of trends. अगर आप Twitter मैनेज कर रहे हो कोई क्लाइंट का, तो Twitter पे आज कौन सा टॉपिक ट्रेंड हो रहा है, अगर कुछ ट्रेंड हो रहा है, हो सकता है कि वो आपके इंडस्ट्री से रिलेटेड नहीं है, लेकिन लोग तो उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो कोई तो तरीका होगा, अपने कंपनी के या सर्विस के या प्रोडक्ट के बारे में बात करो किसी तरीके से उस ट्रेंड को रिलेट करके, मतलब उस ट्रेंड का पार्ट बन जाओ। तो आपका इंडस्ट्री भले ही उस ट्रेंड से रिलेटेड नहीं है, लेकिन ये जो क्रिएटिविटी है किसी तरीके से उस ट्रेंड के साथ जोड़ देना और उसके रिलेटेड पोस्ट बनाना और अपने यूजर्स के साथ एंगेज हो जाना, ये बहुत बड़ी बात होती है सोशल मीडिया मैनेजमेंट में। उसके बाद अंडरस्टैंडिंग the audience. एक बार तो आप करोगे जब आप रिक्वायरमेंट समझने की कोशिश करोगे, आपका एक ऑडियंस का अंदाज़ा लग जाएगा, हम लोग कस्टमर पर्सोना बोलते हैं उसको। लेकिन जैसे जैसे आप एक business के साथ काम करते हैं, उनका सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म मैनेज करते हैं, ऑडियंस का डेमोग्राफी क्या है, उनका लाइक्स और डिसलाइक्स क्या है, किस टाइम पे ये लोग ज़्यादा अवेलेबल रहते हैं, इस पर्टिकुलर business के लिए कौन सा स्पेशल डे है, अगर ये कोई स्पेशल डे आ रहा है हम लोगों को इसको एक्सप्लॉइट कर देना है, पहले से ही एक बहुत बड़ा ऑफर क्रिएट करके रखना है, या फिर पहले से ही एक बहुत अच्छा एंगेजमेंट वाला पोस्ट क्रिएट करके रख देना है। इस पर्टिकुलर डे को तो मिस नहीं करना है, क्योंकि ये सारा जो ऑडियंस कुछ न कुछ एक्सपेक्ट करेंगे उस दिन। तो इस तरीके से अपने ऑडियंस को इन एंड आउट जानना ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसके बाद आता है analytics, रिपोर्टिंग और डिसीजंस। काफ़ी बार ये होता है कि हम लोग YouTube का कुछ analytics देख लेते हैं, Instagram में भी analytics देखते हैं। हो सकता है कि आपके पास एक ऐसे सोशल मैनेजमेंट टूल है जो काफ़ी कोई कस्टमाइज्ड रिपोर्ट आपके लिए बना के दे देगा, लेकिन इन analytics को देखना और रिपोर्ट को एनालाइज करना और उस रिपोर्ट के ऊपर रेलेवेंट चेंजेस ऐड करना, मतलब हम लोग अभी तक ये कर रहे थे लेकिन इस तरीके का रिपोर्ट्स आ चुका है, ये पोस्ट पे हमने बहुत एक्सपेक्टेशन रखा था लेकिन यूजर्स को पसंद नहीं आया, इसलिए एंगेजमेंट कम है, नेगेटिव कमेंट ज़्यादा आ रहे हैं, इस तरीके का पोस्ट हमें नहीं डालना है। हम लोग पहले इस टाइम पे अपलोड करते थे, अभी चेंज किया है और ये जो नया टाइम है वो बहुत अच्छे से वर्कआउट हो रहा है। इस पर्टिकुलर वीक को हमने इस पर्टिकुलर टॉपिक पे बात की है, वो लोगों को बहुत पसंद आ रहा है, एंगेजमेंट बढ़ा है, फॉलोअर्स बढ़े हैं। सिर्फ इस पर्टिकुलर प्लेस में नहीं, ये जो एक दूसरा प्लेस है जो हमने सोचा भी नहीं था, वहां से भी लोग हमारे पोस्ट पे एंगेज हो जा रहे हैं और उसी के हिसाब से हमें नए नए पोस्ट्स, नए नए कंटेंट हमें क्रिएट करना है। हमने लिंक यहाँ पे डाला था तो बहुत कम क्लिक्स मिला था, Website पे जो हम ट्रैफिक एक्सपेक्ट कर रहे थे और उसके हिसाब से जो लीड्स एक्सपेक्ट कर रहे थे वो बहुत कम हो गया था। लेकिन यहाँ से लिंक हटा के हमने जब यहाँ डाला तो सब लोगों को वो दिखा और अभी हमें लीड्स ज़्यादा मिल रहा है, तो इसी को हम कंटिन्यू करेंगे। ऐसे बहुत सारे डिसीजंस हमें analytics और रिपोर्ट्स में मिल जाता है, तो उसको पढ़ना, स्टेक होल्डर्स को वो समझाना बहुत हाई लेवल पे, क्योंकि हम जिस तरीके का टेक्निकल डिटेल्स देखते हैं, काफ़ी सारे business ओनर्स उसको उस तरीके से डिटेल में देखना नहीं चाहते हैं। उनको बस डिसीजन चाहिए और उस डिसीजन के लिए एक स्ट्रांग वजह चाहिए, रीज़न चाहिए, वो हम उनको रिपोर्ट्स के हिसाब से दे देंगे, उनके लिए समझने में आसान बना के। लास्ट में आता है R O S and R O I. जब हम लोग एड्स के बारे में बात करते हैं उसी टाइम पे हम लोग आर ओ आई और आर ओ एस के बारे में बात करते हैं। लेकिन जनरली भी कोई आपको जब पे करता है कोई काम करने के लिए, you should understand, जब तक उसको business में फ़ायदा नहीं होगा तब तक कहीं ना कहीं आपका जो भी काम है, आप जितने भी मेहनत कर रहे हो, इवेंचुअली इसका फ़ायदा नहीं हो रहा है। आर ओ आई मतलब return on investment, R O S मतलब रिटर्न ऑन एड स्पेंड्स। वो Facebook हो या Instagram हो, वो एड्स के रिलेटेड है, लेकिन इवेंचुअली आप जो मंथली पैसा उनसे ले रहे हो, आप उनका फॉलोअर्स बढ़ा रहे हो या एंगेजमेंट बढ़ा रहे हो, वो इवेंचुअली उनके बिजनेसेस को वो अगर फ़ायदा पहुंचा रहा है और ये चीज़ आप अगर उनको नंबर्स में दिखा पा रहे हो, then nothing like it. कुछ कुछ ऐसी चीज़ें होते हैं, हो सकता है कि एंगेजमेंट या फॉलोअर्स, जिस पे हम लोग डायरेक्टली कोई फ़ायदा एसोसिएट नहीं कर सकते हैं, लेकिन उसके बारे में जानना, एक एक एक्शन के लिए एक एक वैल्यू देना और उसके हिसाब से फ़ायदा दिखाना, कुछ कुछ बिजनेसेस के लिए ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। ये हो गया जनरली हाई लेवल पे जो सोशल मीडिया मैनेजमेंट के ऊपर बात करना। इसके बाद हम लोग स्पेसिफिकली कोई सोशल मीडिया को लेंगे, उस सोशल मीडिया की हर एक चीज़ को जानने की कोशिश करेंगे। जब स्पेसिफिक सोशल मीडिया सारे कवर हो जाएगा, हम लोग सोशल मीडिया मैनेजमेंट टूल के बारे में बात करेंगे और लास्ट में ये स्ट्रेटजी, कैंपेन मैनेजमेंट, इसके बारे में हम बात करते हैं। तो उसके लिए तो बहुत टाइम है, बहुत सारे वीडियोस आने वाले हैं। लेकिन अगर आप सोशल मीडिया मैनेजमेंट के ऊपर अपना करियर देख रहे हो तो आपको हाई लेवल में एक इन्फॉर्मेशन देना ज़रूरी था और ये टेन पॉइंट्स जो है, these points become very important. Thank you so much for watching this video. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है then please let me know by hitting that thumbs up. Please do subscribe to this channel. Thanks again. Take care.